ओम नमः शिवाय, हर हर महादेव। H.S Bhardwaj YouTube channel पर आप सभी का स्वागत है। आज मैं आपको बहुत ही अच्छे उपाय के बारे में जानकारी दूंगा। सावन मास का महीना चल रहा है और सावन मास के दो सोमवार बचे हैं। सावन मास के चौथे और पांचवें सोमवार को आपको ये उपाय करना है। पांचवा जो सोमवार रहेगा उस दिन रक्षाबंधन का पर्व है, बहुत बड़ा पर्व ये होता है और बड़ी धूमधाम से ये पर्व मनाया जाता है, तो इस दिन यह पर्व रहेगा। साथ ही योग भी अच्छे बने हुए हैं। इस दिन ग्रहण की स्थिति बहुत ही अच्छी है और साथ ही सावन पूर्णमासी है, तो पुत्र प्राप्ति के लिए, धन प्राप्ति के लिए, व्यापार में सफलता के लिए आप इस दिन उपाय जरूर करें। सोमवार के दिन सुबह स्नान करते समय सबसे पहले आपको सुबह स्नान करते समय जल में गंगाजल डाल करके स्नान करना है। जल में गंगाजल डाल करके आपको स्नान करना है। उसके बाद में सूर्यदेव को अर्घ देना है। सूर्यदेव को अर्घ देने के बाद में फिर आप भगवान शिव का अभिषेक करेंगे। तो आपको क्या करना है, साबुत इकतीस चावल के दाने लेने हैं। गेहूं और चावल के दाने आपको लेने हैं और उतने ही बेलपत्र आपको ले लेने हैं। साथ ही खीर का प्रसाद आपको ले लेना है। सबसे पहले भगवान का अभिषेक करेंगे। ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप करते हुए अभिषेक करते समय आप अपना नाम उच्चारण करेंगे, अपना गोत्र उच्चारण करेंगे, अपनी इच्छा बोलेंगे और भगवान का अभिषेक करना है। जब आप अभिषेक कर लें उसके बाद में बेल पत्रों पर सफ़ेद चंदन और शहद लगा करके भगवान शिव को समर्पित करना है। गुड़हल का फूल, कमल का फूल भगवान को समर्पित करेंगे और फिर इकतीस गेहूं और चावल के दाने शिवलिंग पर चढ़ा देंगे। साथ ही अगर पुत्र की कामना है तो इकतीस शिवलिंगी के बीज भी ला करके साथ में चढ़ा दें। भगवान के सामने चौमुखी दीपक आपको जलाना है। दीपक जलाने के बाद में वहीं बैठ करके सोमवार की कथा सुननी है। सोमवार की कथा आपको सुननी है और सोमवार की कथा सुनने के बाद में भगवान की आरती करनी है। आरती करने के बाद में शिवलिंगी और चावल के दाने आपको वहां से उठा लेने हैं। एक बेलपत्र भी उठा लेना है। भगवान को खीर का प्रसाद भोग समर्पित करें और ये खीर का प्रसाद भी आपको ले आना है। अब ये खीर का जो प्रसाद है ये पति पत्नी को खाना है। मंत्र बोलना है, ओम तत्पुरुषाय विद्महे महादेवाय धीमहि तन्नो रुद्र प्रचोदयात्। और इस दिन नारियल, एक नारियल भी ले लें तो क्या हो गया, चावल, शिवलिंगी बीज और खीर का प्रसाद, नारियल, चार चीज़ें हो गई। ये चार चीज़ें आपको घर में ला करके रखनी है। नारियल का भोग भगवान को लगा के, खीर का भोग लगा के ये आपको लेकर के आना है और मंत्र का जाप करना है, ओम तत्पुरुषाय विद्महे महादेवाय धीमहि तन्नो रुद्र प्रचोदयात्। फिर आपको पति पत्नी को ये प्रसाद खा लेना है।
फिर देखना कितनी जल्दी मनोकामना पूरी होगी। खीर और नारियल तो आप सादा रूप से खा लें। चावल और शिवलिंगी के दाने को पीस के रख लें और सोमवार से लेकर के पाँच दिन तक थोड़ा थोड़ा सुबह खाली पेट खाना है गाय के दूध के साथ में। इससे मनोकामना पूरी होगी। अगर धन की इच्छा है तो शिवलिंग पर इस दिन रुद्राक्ष, कमलगट्टा, पीली कौड़ी, गोमती चक्र चढ़ाएँ और पूजा के बाद में उनको ला करके धन के स्थान पर रख दें। इससे मनोकामना पूरी होगी। बहुत ही चमत्कारी उपाय आप ज़रूर करें। ओम नमः शिवाय, हर हर महादेव।